Dear students, class 5, lesson number 4, A Little World of Mud, which is composed by Ruskin Bond. बच्चों की कहानियाँ लिखते हैं रस्किन बॉन्ड तो ये भी उनके बचपन से रिलेटेड एक कहानी है। एक पहले टाइटल समझ लेते हैं। एक छोटी सी दुनिया मिट्टी की, या मिट्टी की छोटी सी दुनिया। बहुत ही इंटरेस्टिंग आफ्टरनून वो अपने विलेज में बिताते बिताते हैं, जानवरों से दोस्ती करते हैं, जानवरों में इंटरेस्ट डेवलप करते हैं, जानवर उनमें इंटरेस्ट डेवलप करते हैं और खूब अच्छी दोपहर बीतती है छुट्टियों वाली। ठीक है? तो यही सब इस स्टोरी में हम पढ़ने वाले हैं। पहले गेट सेट फटाफट वाली एक्टिविटी कर लेते हैं। अ यंग बॉय जो कि हमारे यहाँ पे मेन कैरेक्टर है और वो हिमसेल्फ रस्किन बॉन्ड ही है इज़ इंट्रूग्ड बाय एनिमल्स वो उनका इंटरेस्ट जो है एनिमल्स में डेवलप हो जाता है और जो कि रहते हैं इनहेबिटेंट्स हैं मडी पॉन्ड के। पॉन्ड है, तालाब है रेतीला मिट्टी भरा तालाब है तो उसमें जो फ्रॉग्स डक्स बफलोज रहते हैं, उन सब में हमारे जो राइटर हैं रस्किन बॉन्ड उनका इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है जब वो अपनी आफ्टरनून्स दोपहर अपने गाँव में विलेज में बिताते हैं, ठीक है? तो अब ये गेट सेट फटाफट वाली एक्टिविटी है, इसमें आप थोड़ी सी ड्राइंग बनाइए इंस्ट्रक्शंस बनाइए और डक बनाइए और मुझे दिखाइए। चलिए हम शुरू करते हैं। एज अ यंग बॉय जब वो एक यंग बच्चा था, छोटा बच्चा था, लगभग आप समझ लो बारह चौदह साल का Ruskin Bond the writer of the story often spend time with his grandparents वो गर्मियों की छुट्टियों में अपने दादाजी के पास, अपने दादा दादी के पास आ जाया करता था। Woven with a lot of humour humour होता है हँसी मजाक मजाक से भरी हुई वोवन बुनी हुई होता है। जैसे कहानियाँ बुनते हैं ना, कहानियाँ बुनते हैं तो उसे कहते हैं मजाक, हँसी मजाक से भरी हुई कहानियाँ। ज़्यादातर उनकी जो स्टोरीज़ होती हैं वो रिवॉल्व करती हैं उनके एक्सपीरियंस में, जो उन्होंने बचपन में एक्सपीरियंस किया, बड़े होने के बाद एक्सपीरियंस किया, उसके बेस पे होती हैं। एंड गिव अ ग्लिम्स और एक झलक देती हैं उनके बचपन, उनके फन फिल्ड बचपन की। तो जो जो उनकी कहानियाँ हैं, मज़ेदार किस्से हैं, वो सारे भरे हुए होते हैं कि किस तरह उनका बचपन के जो किस्से हैं, उनकी झलक ग्लिम्स उन्हें हमें हमें देखने को मिलती है। What happens during one such stay of his with the grandparents क्या होता है एक बार जब वो ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रह रहे होते हैं? Read this story to find out इस स्टोरी में हम पढ़ेंगे। एक बार का ये किस्सा है। तो आई जहाँ भी यूज़ हुआ है वो है Ruskin Bond. I had never realize there was much to be found in the rain water pond behind our house in North India. North India में वो रहा करते थे, जैसे मैं ईस्ट इंडिया में रहती हूँ, वो नॉर्थ इंडिया में रहा करते थे। तो कह रहे हैं मैंने कभी सोचा भी नहीं था या रियलाइज़ नहीं किया था कि इतना कुछ मुझे एक रेन वाटर पॉन्ड में, तालाब में मिल जाएगा जो कि मेरे घर के पीछे हैं।
एक्सेप्ट मैंने मतलब मिट्टी के अलावा या वाटर बफलोज के अलावा मुझे इतना कुछ भी जानने को, देखने को मिल जाएगा वाटर पॉन्ड में, ठीक है? तो स्टोरी है वो रेन वाटर पॉन्ड की। क्या होता है, it was, ये मेरे दादाजी हैं जिन्होंने मुझे मिलवाया इन लोगों से, इन लोगों से जो कि इन जानवरों से या इन क्रिएचर से जो कि पॉन्ड में रहते हैं, जिनकी दुनिया पॉन्ड है। To the inhabitants of the pond, pond में रहने वालों के लिए pond is their entire world, उनके पूरी दुनिया ही पॉन्ड है। भाई जो पॉन्ड में रहते हैं उनको लगता है पूरी दुनिया ही पॉन्ड है, जिसमें फ्रॉग, टैडपोल्स, जो भी इंसेक्ट्स रहते हैं, उनको लगता है हमारी दुनिया ही पूरी की पूरी ये पॉन्ड है। Maintained grandfather the world was but a muddy pond, लेकिन उनके लिए तो पूरी दुनिया ही ये पॉन्ड है, और लेकिन पूरी दुनिया एक क्या है, एक मडी पॉन्ड के बराबर है, जिसमें खचड़ पचड़ खचड़ पचड़ लोग भरे पड़े हैं, लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं, ठीक है। तो शुरू होती है कहानी। When grandfather first showed me the pond world he chose a dry place. जब जब दादाजी ने मुझे इसके बारे में बताया ना, तो हम ऐसे जैसे मान लो ये एक पॉन्ड है, इसमें काफ़ी सारा पानी भरा हुआ है, पानी में काफ़ी सारे जानवर हैं, तो हम एक किनारे पर मैं और दादाजी बैठ गए। दादाजी मुझे लेकर दोपहर में बैठ गए। We sat for an hour, एक घंटे हम वहाँ बैठे रहे। गेजिंग, गेजिंग माने looking carefully, steadily at the thin green caecum on the water. और यहाँ पर वाटर के ऊपर जो है वो काई जम गई है, छोटी छोटी एल्गी जम जाती है ना, इस काई को हम देख रहे हैं। हमने दस मिनट इसे और देखा और हमें कुछ भी नहीं दिखा। फिर इसमें से एक काले से रंग का कुछ ब्लब ब्लब सा होने लगा, कुछ ऊपर उफन के आ रहा था काले से रंग का। अरे क्या है ये काले से रंग का, चलो ज़रा जाने। समझ आ गया ना इतना आपको कि दादाजी और हमारे नरेटर रस्किन बॉन्ड जो है वो किनारे पे बैठे हुए हैं। उन्होंने देखा एक आधे घंटे से वो बैठे हैं, फिर उन्होंने उन्हें कुछ भी नहीं दिख रहा है, काली काली सॉरी ब्लैक ब्लैक वहाँ पे कुछ दिखता है in the middle of the pond. Gradually it rose higher, और ये काला काला जो है ऊपर की तरफ बढ़ने लगा। Until at last could make out, और आखिर में मैं क्या देखता हूँ तो ये तो एक मेढक का सिर है। Its grey eyes staring hard at us, और उसकी जो काली काली ग्रे ग्रे आंखें हैं वो मुझे और दादाजी को देख रही हैं। समझे आप लोग? He did not know if we were friends, उसे नहीं पता कि हम उसे मारने आए हैं या हम उसके दोस्त बनने आए हैं। And kept his body out of sight, और नीचे की तरफ ही बैठा हुआ है, ज़्यादा ऊपर नहीं आ रहा। अ हेरन, हेरन होती है एक चिड़िया, might have been wading about in search of him. Actually वो अंदर यूँ दुबका दुबका सा है क्योंकि बाहर एक हेरन बैठी है और हेरन जो है इसकी इसको चोंच से खाने के चक्कर में है। हेरन एक चिड़िया का नाम है। समझ में आई इतनी बात?
चलिए आगे बढ़ते हैं। When we had made sure we were not herons, जब हमने ये उसे विश्वास दिला दिया कि हम भाई कोई हैरन नहीं है, he informed his friends and neighbours, तो उनने अपने दोस्तों को भी और पड़ोसियों को भी बुलाया। किसने? मेढक ने। और वहाँ पर बहुत सारे ब्लैक हेड्स, आईज सरफेस के ऊपर आ गई, जो नन्हे नन्हे नन्ही नन्ही आँखें आँखें दिख रही हैं, थ्रोट स्वेल, गले सूजे पड़े हैं और सूजे से आवाज़ें कर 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 इस तरीके की आवाज़ निकाल रही, जो कि यानी कि बहुत सारे टैडपोल्स की पॉपुलेशन वहाँ पर आ गई है अब पॉन्ड के ऊपर। And the shallow water, shallow का मतलब होता है जो कम गहरा है, पॉन्ड जो है वो ज़्यादा गहरा नहीं है, कम गहरा है। And the shallow water near the tree, tree की तरफ जो एरिया है वो थोड़ा शैलो है, ठीक है। We touch the with the end of the stick, मैंने स्टिक ली और उसे टच किया, the dark mass immediately became alive, और वो जो काला काला सा इकट्ठा हो गया था ना बहुत सारा जो टैडपोल्स थे, मैंने उससे एक स्टिक से उन्हें टच करा और वो एकदम सारे में फैल गए। Thousands of little tadpoles wriggled into life, और उसे टच करते ही वो सारे में फैल गए, cheat chit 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 thousands, like pushing and hustling each other, धक्का मुक्की मुक्की धक्का करते हुए चारों तरफ टैडपोल ही टैडपोल हो गए। अब इतने सारे टैडपोल देखकर मैंने दादाजी से पूछा, दादाजी ये टैडपोल खाते क्या हैं? उसने कहा अरे यार एक दूसरे को ही खा लेते हैं, they eat each other most of the, एक दूसरे को ही खाते रहते हैं बहुत सारे समय तक। अरे तो वो कहता है ये तो बड़ी अजीब सा अनप्लीजेंट कस्टम लगता है, ये तो बड़ी अजीब सा आ, इनकी फैशन है, ये कैसा फैशन है, ये एक दूसरे को खा लेते हैं। बट व्हेन यू थिंक, लेकिन जब आप ये सोचो कि थाउजेंड्स ऑफ टैडपोल्स हैच हुए हैं और एक दिन जब ये हैच होके सारे ही बड़े हो जाएँगे तो पूरी दुनिया में टैडपोल ही टैडपोल फैल जाएँगे। और जब टैडपोल ना फ्रॉग की छोटी होती है, जैसे जब अंडा होता है, अंडे में से टैडपोल निकलता है, टैडपोल बड़ा होके जो है वो फ्रॉग बन जाता है। तो तो ये कह रहा है अगर टैडपोल ही टैडपोल एक दूसरे के सारे में फैल गए और बड़े होके वो फ्रॉग बन गए तो वो पूरे के पूरे ग्राउंड पे फैल जाएँगे और हमारे घर तक भर जाएँगे, इतने हो जाएँगे। इसलिए नेचर ने ऐसा बनाया है कि टैडपोल ही टैडपोल को खा जाता है, जैसे कि इनकी पॉपुलेशन अंडर कंट्रोल है। Their croaking would certainly drive grandmother crazy, I said. हाय दादी कितनी खुश होंगी इनकी आवाज़ से, मज़े आ जाएँगे। क्रोकिंग होती है साउंड मेड बाय फ्रॉग्स। इन दादी इनकी आवाज़ से कितनी खुश हो जाएँगी, वाह। चलो मैंने सोचा कि आज मैंने घर ले जाता हूँ। All the same I took home a number of frogs, काफ़ी सारे फ्रॉग्स जितने मेरे हाथ में है, मैं उन्हें मुट्ठी भरी और भैया उन्हें अपने घर में ले जाकर एक जार में बंद कर दिया। And left them on the window sill, अपने विंडो के किनारे पे अपने बेडरूम में उन्हें रख दिया। मज़े मज़े में भैया ले गए कुछ एक मुट्ठी भरकर, टैडपोल्स, फ्रॉग्स और अपने घर में एक जार में भरकर रख दिया। एट अबाउट और अगले दिन सुबह के चार बजे भाई सब पूरे घर में शोर शराबा हो गया, सब लोग उठ के बैठ गए और बड़ी अजीब सी आवाज़ें घर में घूम रही हैं और मेरे ग्रैंडफादर, मेरी बुआएँ, सब इकट्ठे, सारी नौकर सब इकट्ठे हो गए वरांडा में कि आखिर हुआ क्या, ये कौन सी आवाज़ें हैं। They were furious, उन्हें बहुत गुस्सा आ रहा है। जब उन्हें ये दिखा कि वो सारी शोर जो है वो मेरे फ्रॉग्स बचा मचा रहे हैं, मेरे जो जार में बंद फ्रॉग्स हैं। सीइंग the don, और सुबह भोर हो गई है, यानी कि भोर कौन सा समय होता है, डॉन कौन सा समय होता है, जब हल्के हल्के अंधेरा होता है और सुबह होने लग रही होती है। ब्रेकिंग, जैसे ही अब फ्रॉग्स ने देखा कि सुबह होने वाली है, भाई साहब उन्होंने तो अपना एक गाना गाना शुरू कर दिया एक आवाज़ में, टर टरा टटर टर टरा टटर टर टरा टटर, और ये था उनका मॉर्निंग सॉन्ग। ग्रैंड दादी माँ तो मेरी ग्रैंड मदर तो बहुत गुस्सा हुई और उन्होंने पूरी पूरी बोतल फेंकनी चाहिए, विंडो से नीचे की फेंकनी चाहिए। But grandfather gave the bottle, लेकिन ग्रैंडफादर ने बॉटल उठाई और उसे एक जर्क दिया, हिलाया, शेक कर दिया, और शेक करते ही ये सारे के सारे जो हैं चुप हो गए। सब लोग अपने बिस्तर पे सोने चले गए, लेकिन मुझसे कहा गया, ए जगते रहो और बोतल को बार बार हिलाते रहो। Whenever the shown whenever the frog showed sign of bursting into frogs songs, जैसे ही फ्रॉग सॉन्ग गाना शुरू होते थे मैं फिर से एक बार बोतल को हिला दिया करता था। और ब्रेकफास्ट शुरू होने से पहले ही मैंने भैया उन्हें गार्डन में छोड़ दिया। मेरा तो कहा पीछा छुटाओ, और मैंने तो उन्हें गार्डन में छोड़ दिया ब्रेकफास्ट शुरू होने से पहले। I was soon visiting the pond on my own. फिर मैं धीरे धीरे, पहले तो दादाजी ले जाते थे, फिर मैं अब अपने आप ही पॉन्ड पे जाने लगा। एक्सप्लोरिंग इट्स बैंक, उसके किनारों पे जाने लगा, शैलोज वो एरिया देखने लगा जहाँ पे वो कम गहरा था। And taking off my shoes, और अपने जूते उतार कर I would wade into the muddy water, और मैं वेड माने उतर जाना, और जहाँ जहाँ शैलो हुआ करता था ना, जैसे उस पेड़ के पास शैलो था तो उस पेड़ के पास मैं अपनी चप्पल वप्पल उतार कर उसमें नीचे की तरफ उतर जाया करता था, घुटनों तक मेरे पानी आ जाता था। एक दिन जब मैं पॉन्ड पे पहुँचा तो उसमें बहुत सारी बफलोज थीं और उस बफलोज का ओनर एक छोटा लड़का था जो मेरे से थोड़ा सा बड़ा था। मैं बारह साल का था, वो लगभग चौदह साल का था, और वो पॉन्ड के बीच में स्विम कर रहा था। और स्विम करते करते एकदम से वो कूदा और एक बफलो के ऊपर चढ़ गया। Stretched out his body on the animal's glistening back, और चमकती हुई भैंस की स्किन पर उसने अपनी एक अंगड़ाई सी ली and started singing to himself, और मज़े से गाना गा रहा था। ये एक गरीब सा लड़का था जो भैंसों को दोपहर में नहलाने के लिए ले जाता था। तो हमारे राइटर की रस्किन बॉन्ड जी की इनके साथ दोस्ती हो जाती है। जैसे ही वो लड़का देखता है कि मैं उसे देख रहा हूँ तो वो मुस्कुराता है और मुझसे बोलता है, आजा आजा तुझे पॉन्ड में स्विमिंग कराऊँगा, आजा आजा। I told him I couldn't swim मैंने उसे बताया, यार मेरे को नहीं आता इतना अंदर तक आना। And he offer to teach उसने कहा, कोई नहीं, आजा, मैं सिखा दूँगा। I told the bold steps of accepting the boy's offer मैंने आई टुक सॉरी मैंने काफ़ी हिम्मत करके लड़के का निमंत्रण स्वीकार कर लिया और he dived off the back of his buffalo and swam across to me वो बफलो के ऊपर से उतरा और मेरे पास तैरता हुआ आ गया। And I having removed my shirt and shorts और मैंने अपनी टी शर्ट और लोअर शॉर्ट्स उतारे और मैंने उसकी इंस्ट्रक्शंस मानी और I was floundering about among the water lilies और थोड़ी देर में मैंने क्या देखा कि मैं आगे बढ़ रहा हूँ धीरे धीरे स्विमिंग करता हुआ वाटर लिलीज के बीच में। उस लड़के का नाम था रामू और उसने मुझे वादा किया कि वो मुझे स्विमिंग के लेसन हर दोपहर में सिखाएगा। तो इस ने तो भैया एक कर ली है भैंस वाले लड़के से दोस्ती और हर दोपहर को स्विमिंग सीखने जाने लगे हैं पॉन्ड में। So it was during the afternoon so ज़्यादातर दोपहर के समय ही, और दोपहर भी कौन सी थी? गर्मियों की दोपहर, जहाँ आप लोग एसी में पड़े रहते हो ना, वो दोपहर में जाकर जब सब घर के लोग सो गए हैं, मैं उससे मिलता हूँ और जा कर के उससे स्विमिंग सीखता हूँ। बिफोर लॉन्ग काफ़ी समय पहले I was able to swim across the pond to sit with Ram astride a contented buffalo और थोड़े समय पहले ही मैं सीख गया किस तरह पौंड में तैरा जाता है और रामू के साथ भाई साहब बफलो के ऊपर इधर दो, एक बफलो पे वो चढ़ा रहता था, एक बफलो पे मैं चढ़ा रहता था और हम मडी ओशियन में अपना खूब इंजॉय करते हैं। कभी हम बफलोज की रेस करा देते हैं, Ramu and I sitting on different beast और बीस्ट होते हैं वाइल्ड एनिमल्स और डिफरेंट डिफरेंट भैंसों पे हम लोग बैठा करते थे और बड़ी अच्छी दोपहर बीता करती थी। Ramu had received no schooling Ramu जो था वो अनपढ़ बच्चा था, उसने पढ़ाई लिखाई करी नहीं थी बट लेकिन उसको बहुत नॉलेज थी। उसे क्या, किस तरीके की नॉलेज थी? उसे ट्रेडिशनल स्टोरीज़ भगवान जी के बारे में, भगवान जी की कथाओं के बारे में बहुत सारी नॉलेज थी। और वो उससे बताता है कि कई चिड़िया जो है वो पवित्र होती हैं, सेक्रेड होते हैं, पवित्र। उसने मुझे बताया कि तुम्हें पता है, तुमने इसके ब्लू ब्लू जे ब्लू जे के बारे में पता है? एक दिन क्या होता है, एक ब्लू जे बर्ड पीपल ट्री से नीचे की तरफ उठती है एंड वो अपने चोच में ग्रास हॉपर दबा के ले जाती है। तो रामू मुझसे कहता है कि ये जो ब्लू जे है ना, और ये भगवान शिव है, इन्हें नीलकंठ कहा जाता है। तो वो वो चिड़िया ब्लू जे जो होती है ना, उसकी गली, गला नीला होता है और शिव जी का भी गला नीला होता है। शिव जी प्रभु जी जो भगवान हैं भोलेनाथ, उनकी बात बताता है। वो कहता है तुम्हें पता है शिव जी, शिव जी का गला नीला क्यों है? क्योंकि एक बार क्या हुआ, ह्यूमंस की जाति को बचाने के लिए उन्होंने गले में पॉइजन पी लिया था। अगर वो पॉइजन नहीं पीते तो पूरी दुनिया नष्ट हो जाती, और अगर वो पॉइजन अंदर चले जाता उनके तो भी कुछ विनाश होता। तो उन्होंने पॉइजन को अपने गले में रोक लिया था, जिसके वजह से उनका गला नीला हो गया था। तो उस गांव के बच्चे को इतनी सारी बातें पता थी शिव जी के बारे में, और ये सब उन्होंने हमारे ऑथर रस्किन बॉन्ड को बताया। और इसीलिए ही शिव जी को नीलकंठ कहते हैं। और शिव जी और ये नीलकंठ जो ये ब्लू जे बर्ड है, ये दो, ये भी नीलकंठ कहलाती है। तो फिर मैंने पूछा, क्या क्या स्क्विरल्स भी पवित्र होती हैं? तो उसने कहा, अरे हाँ रस्किन तुझे यही नहीं पता कि जो गॉड शिव है, सॉरी गॉड कृष्णा है, वो स्क्विरल्स को बहुत प्यार करते थे। वो उन्हें अपनी बाहों में ले लेते थे और उनके पीछे हाथ फहराते थे, उनके ऊपर स्ट्रोक करते थे, उंगलियों को फहराते थे, पिचकारते थे और उनके स्ट्रोक करने से ही स्क्विरल्स के पीछे चार लाइनें बन गई हैं उनके बैक पर, हेड से टेल तक के लिए। These lines are the marks of Krishna's finger. और ये जो लाइन है ये कृष्णा की हाथों की उंगलियों की लाइंस हैं। Both Ramu and grandfather felt that we should be more gentle with animals. दोनों से मुझे यही शिक्षा मिली कि हमें जो है रामू से भी और दादाजी से भी कि हमें जो है एनिमल्स के प्रति काफ़ी काइंड होना चाहिए। We must acknowledge, हमें ये बात समझ लेनी चाहिए, जान लेनी चाहिए कि उनका भी अर्थ पर, पृथ्वी पर उतना ही हक है। दादाजी ने रस्किन बॉन्ड को समझाया। Everywhere animals are finding it more difficult. अब क्या है, हर जगह ये बहुत मुश्किल होता जा रहा है जानवरों के लिए कि वो रह सकें, क्योंकि हम उनके फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। We have to keep moving as they have to keep moving as the trees disappear. उन्हें भागना पड़ता है इधर से उधर क्योंकि ट्रीज जो हैं कम होते जा रहे हैं, जंगलों को लोग बाग काटते जा रहे हैं। Ramu and I spent many long afternoons at the pond. और रामू और मैंने कई दोपहर बिताई पॉन्ड में। We never saw each other. लेकिन उस उस बार के बाद जब मैं अगली बार आया तो मैंने उसे कभी नहीं देखा। After I left my grandparents, जब मैं ग्रैंड पेरेंट का घर वहाँ से छोड़ के फिर मैं कहीं हॉस्टल में चला गया था ना, उसके बाद मैंने कभी रामू को नहीं मिला। He could not read or write, ना तो वो लिख सकता था ना पढ़ सकता था, तो वो मेरे पास, मेरे टच में कभी भी नहीं आया। No one knew our friendship, हमारी दोस्ती के बारे में किसी को भी नहीं पता था। सिर्फ हमारी दोस्ती के बारे में बफलोज जानती थी, फ्रॉक्स जानते थे, जिनके साथ हमने अपनी काफ़ी सीक्रेट्स शेयर करी हैं। उस उस समय जब पौंड में मैं और वो खेला करते थे, हम खूब किस्से कहानियाँ एक दूसरे को बताया करते थे। वो भी मुझे सेक्रेड एनिमल्स के बारे में बताता था, मैं भी अपने एक्सपीरियंसेस उससे शेयर करता था। They had accepted us as part of their own world. उन्होंने भी अपने उस पॉन्ड के वर्ल्ड में हमें अपना दोस्त बना लिया था, शामिल कर लिया था। Their muddy but comfortable pond, उनका जो छोटा सा पॉन्ड था, जो उनकी पूरी दुनिया थी, उन्होंने अपनी दुनिया का हिस्सा मुझे और रामू को, राजू को भी बना लिया था। तो हमने, मैंने रामू को भी बना लिया था मैंने और रामू ने बहुत अच्छा समय उनके लिटिल वर्ल्ड में गुजारा। कौन सा वर्ल्ड था वो? The little world of mud. तो ये थी स्टोरी, कैसी लगी? सक्सेना ट्यूटर्स ने कैसा एक्सप्लेन किया? वीडियो अच्छी लगी तो थम्स अप करेंगे, दोस्तों को भी रिकमेंड करेंगे। जल्द ही लेकर के आती हूँ बुक एक्सरसाइजेज और क्वेश्चन आंसर्स। Bye bye.